आईर्वेद समाधान में आपका स्वागत है दोस्तो आप लोगों ने अगर अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही लाइक कीजिए शेर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तो कि हमारे वैद्य आपको घर बैठे देते हैं बीमारियों में खाय जाने वाली लौकी हमारे शरीर में कई रोगों को दूर करने में सहयक होती है यह बेल पर पैदा होती है और कुछ ही समय में काफी बड़ी हो जाती है इसका उप्योग हजारों रोगल्यों पर सलाद के रूप में अथ्वा रस निकाल कर यह सबजी के रूप में एक लंबे समय से किया जा रहा है लौकी को कच्चा भी खाया जाता है यह पेट साफ करने में भी बड़ी लाबदायक सावित होती है और शरीर को स्वस्थ और शुद्ध भी बनाती है लंबी तथा गोल दोनों प्रकार की लौकी वीरे बर्धक पित तथा कफ नाशक और धातु को पुष्ट करने वाली होती है तो आईए जान लेते हैं इसके और शुद्धिये गुनों को नमरे खासी टीवी सीने में जलन आदी में भी लौकी बहुत उप्योगी होती है नमर दो हर्दय रोग में विशेशकर भोजन के पश्षात एक कप लौकी के रस में थोड़ी सी क काली मिर्च और पुदीना डाल कर पीने से हर्दय रोग कुछी दिनों में ठीक होने लगता है नमर तीन लौकी में श्रेश्ट किस्म का पोटेशियम प्रचुर मात्रा में मिलता है जिसकी वज़े से यह गुर्दे के रोगों में बहुत उप्योगी है और इससे पेशाव खुल कर आता है नमर चार लौकी शिलिश्मा रहित आहार है जिसमें खनीज लवन की मात्रा अच्छे से मिलती है नमर पांच हैजा होने पर 25 एमेल लौकी के रस में आधा नीबू का रस मिला कर धीरे-धीरे पीएं इसे मूत्र बहुत आता है नमर च्छे लौकी के बीज का तेल कॉलिस्ट्रोल को कम करता है तक हरदय को शक्ति देता है ये रक्त की नाडियों को भी स्वस्थ बनाता है लौकी का उपयोग आतों की कमजोरी, कब्ज, पीलिया, उच्छ रक्त चाप, हरदय रोग, मधुमे, शरीर में जलन या मानसिक उ तेजना आदी में बहुत उपयोगी है, कच्छे लौकी को काट कर उसकी लुगदी बना कर घुटनों पर रख कर कपड़े से बांध लेना चाहिए, इसे घुटने का दर्द भी दूर हो जाएगा, सिर्फ एक साबधानी आपको बरतनी है, वो भी आप नोट कर लीजिए, ल जीवन को निरोग बनाने के लिए सब्सक्राइब, लाइक और शेर कीजिए, आयरवेद समाधान